हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल MEDICINE Jankari में। आज अपन बात करने वाले हैं, यदि घर के अंदर कोई छोटा बच्चा है जिसकी एज कुछ महीने से लेकर एक दो साल तक है, यदि उसके बुखार हो जाता है तो डॉक्टरों द्वारा उसे कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है, अपन सब कुछ इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना। उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल MEDICINE Jankari को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। इस चैनल पर आपको मेडिसिन, स्किन और ब्यूटी से संबंधित हर तरह का वीडियो मिलेगा। तो बिना समय खराब किए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि घर के अंदर कोई छोटा बच्चा है जिसकी एज कुछ महीने से लेकर एक दो साल तक है, यदि उसके बुखार हो जाता है और साथ में हल्का दर्द रहता है तो ऐसी कंडीशन में आप उसे Calpol Paediatric ड्रॉप दे सकते हैं। यह बहुत ही अच्छी, यह एक प्रकार से ओरल ड्रॉप है। यह बच्चे के मुंह के अंदर तीन से चार बूंद डालनी होती है। बहुत ही अच्छी यह ड्रॉप है। इसके अंदर अपन सॉल्ट नेम की बात करें तो इसके अंदर दिया गया है पैरासीटामोल, जो कि दर्द और बुखार को दूर करने में काफ़ी अच्छी मदद करता है। तो यदि कोई छोटा बच्चा है, उसके यदि बुखार हो गया हो और साथ में हल्का दर्द रहता है तो आप इस ड्रॉप का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी यह ड्रॉप है। बहुत ही आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर पर इसके ब्रांड नेम कैलपोल के नाम से मिल जाती है। तो यदि बुखार रहता है, साथ में हल्का फुल्का दर्द रहता है तो यह नॉर्मली आपको पचास से साठ रुपये के बीच में मिल जाती है। यह जो ड्रॉप है आप इसका उपयोग बच्चे के मुंह के अंदर डालनी होती है। यदि बच्चे का वेट पाँच से दस किलो है तो आप इसे तीन से चार बूंद डाल सकते हैं और यदि बच्चे का वेट ज़्यादा है तो आप उसके हिसाब से उसे कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी यह ड्रॉप है। यदि बच्चे के बुखार आ जाता है, साथ में हल्का फुल्का दर्द रहता है तो ऐसी सिचुएशन में आप इस ड्रॉप का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप इसे हर मेडिकल स्टोर से परचेस कर सकते हैं। इसकी प्राइस भी कुछ ज़्यादा नहीं है, बेनिफिट बहुत ही अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। अब अपन बात करते हैं इसको कितना देना चाहिए। तो यदि बच्चे का वेट पाँच से दस किलो है तो आप इसे तीन से चार बूंद दे सकते हैं और यदि इससे ज़्यादा है तो आप उसके हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि बच्चे के ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है तो आप इसे दिन में तीन बार दे सकते हैं और यदि कम प्रॉब्लम रहती है तो आप इसे सुबह और शाम दे सकते हैं। बहुत ही अच्छी यह ड्रॉप है, बच्चे के बुखार को दूर करने में काफ़ी अच्छी आपकी मदद करती है। आप इस ड्रॉप का उपयोग बच्चे को तीन से चार दिन तक करा सकते हैं, जिससे कि उसकी बुखार वाली जो परेशानी है वह दूर हो जाती है। तीन चार दिन बाद में यदि बुखार कम हो जाता है तो आप इसे दिन में एक बार भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे यदि बुखार रहता है तो। तो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है Calpol Paediatric ड्रॉप के बारे में। यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी जानकारी मिली तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।